Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर 15 अगस्त के लिए टॉप बनाना सिखाएंगे। तो नीचे का हमने लहंगा पहले से ही बना लिया है और केसरिया कलर का हम टॉप बनाएंगे। तो कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर निशान लगा देंगे। इतना कपड़ा हम निकाल देंगे। और यहाँ पर हमें गले की चौड़ाई रखनी है ढाई इंच, तो ढाई इंच पर निशान लगा देंगे। और शोल्डर की चौड़ाई हम यहाँ पर तीन इंच रखेंगे, तो यहाँ पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर आर्मोल की लंबाई छः इंच रखेंगे, तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। और एक इंच पर आर्मोल की गोलाई करेंगे। और सीने की चौड़ाई हमारी सोलह इंच है, तो सोलह को आधा करेंगे तो आठ इंच पर निशान लगा देंगे और ये हमारा सिलाई मार्जिन हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पर टॉप की लंबाई नापेंगे। तो लंबाई हमारी पंद्रह इंच की रहेगी और आधा इंच का मार्जिन लेंगे ऊपर शोल्डर सिलने के लिए, तो साढ़े पंद्रह इंच पर निशान लगा देंगे। और नीचे की तरफ हम इसमें इलास्टिक लगाएंगे, तो इसके लिए हमें यहाँ पर दो इंच का मार्जिन लेना होगा, तो यहाँ पर भी निशान लगा लेते हैं। और इस तरह से सीधा ही निशान लगा देंगे। नीचे का हमें कमर का निशान नहीं लगाना है। तो अब हम यहाँ पर इसी निशान से कटिंग करेंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर मैंने टॉप की कटिंग कर ली है। यहाँ पर हमें दूसरी तरफ भी निशान लगा देना है। तो अब हम इसमें ऊपर की तरफ झालर लगाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मेरा इतना कपड़ा बचा है, तो इसी में से हमें झालर बनानी है। तो पहले हमें यहाँ पर कपड़े को बराबर कर लेते हैं। इसमें से हम तीन झालर निकाल लेते हैं। तो झालर की चौड़ाई हम यहाँ पर साढ़े चार इंच रखेंगे। तो साढ़े चार चार इंच पर हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं। और उसके बाद में हमें यहाँ पर दोनों निशान को मिला देना है। तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसी निशान से कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने झालर की कटिंग कर ली है। तो अब हम यहाँ पर गले की पट्टी कटिंग करेंगे। तो पेपर पेस्टिंग को मैंने फोल्ड कर लिया है और गले की चौड़ाई हम यहाँ पर ढाई इंच रखेंगे। तो यहाँ पर निशान लगा लेते हैं। और गले की लंबाई हम यहाँ पर रखेंगे छः इंच, तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। इस तरह से हमें बॉक्स बनाकर गले की गुलाई कर देना है। अब हम यहाँ पर एक इंच का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर कटिंग करेंगे। तो हमने निशान लगा दिया है। यहाँ पर हमें दूसरी तरफ भी गले का निशान लगा देना है और ये हमारा पीछे का गला रहेगा। तो गले की लंबाई हमारे यहाँ पर रहेगी चार इंच। तो अब हम यहाँ पर इसको सिलना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया है, इसके ऊपर हम यहाँ पर गले की पट्टी रखेंगे और रखने के बाद हमें पहले गुलाई में सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर केसरिया कलर का कपड़ा हमारा ज़्यादा नहीं था, तो इसीलिए यहाँ पर हम गले की पट्टी वाइट कलर के कपड़े से सिलेंगे।
अब हम यहाँ पर इसको साइड से फोल्ड करेंगे और साइड से भी हमें फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है, बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे। तो कुछ इस तरह से मैंने कटिंग भी कर लिया है। इसको यहाँ से फोल्ड करेंगे और बी सेंटर पर हमें निशान लगा देना है। यहाँ पर कट भी लगा देंगे बिल्कुल बी सेंटर पर। तो अब हम यहाँ पर आगे वाले पल्ले को लेंगे और इसको सीधी तरफ से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके हमें बी सेंटर पर एक निशान भी लगा देना है। तो इसकी सीधी साइड हमें ऊपर की तरफ रखनी है और गले की पट्टी को भी हम यहाँ पर रख लेते हैं सीधी साइड से और यहाँ पर गुलाई में हमें सिलाई लगा देनी है। और यहाँ पर बचे हुए कपड़े की हम यहाँ पर कटिंग भी कर लेते हैं। आधा इंच का मार्जिन छोड़ के यहाँ पर हमें कटिंग कर लेना है और इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगा देना है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें एक दाब सिलाई लगा लेते हैं। अब हम यहाँ पर इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हम तुरपाई नहीं करेंगे तो इसीलिए हम यहाँ पर छोटी सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने गले को तैयार कर लिया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। और सेम इसी तरीके से मैंने पीछे वाले गले को भी तैयार किया है। तो दोनों की सीधी साइड आमने सामने रखेंगे और आधा इंच का मार्जिन छोड़ के शोल्डर सिलेंगे। इसी तरीके से हमें दूसरे शोल्डर को भी सिल लेना है। तो यहाँ पर मैंने शोल्डर को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इसमें आर्मोल की साइड से पट्टी लगाएंगे तो इसको सीधा रखेंगे। और यहाँ पर मैंने और भी पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई हमारी दो इंच है। तो इसको यहाँ से फोल्ड करेंगे और इस पट्टी को हमें सीधी तरफ से रख लेना है। रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पट्टी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके सिलाई लगा लेते हैं। तो एक तरफ से मैंने पट्टी को सिल लिया है और सेम इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी पट्टी को सिल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी पट्टी को सिल लिया है। तो अब हम यहाँ पर इसकी फिटिंग करेंगे। तो दोनों पल्ले को बिल्कुल एक बराबर रखेंगे और उसके बाद में हमें सिलाई लगानी है। तो जहाँ पर हमने निशान लगाया है उसी निशान पर हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है।
तो एक तरफ से मैंने सिलाई लगा दी है, सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर टॉप को सीधा करेंगे और ऊपर की तरफ हमें झालर लगानी है। तो पहले हमें आर्मोल की साइड से चार इंच पर निशान लगा देना है। दूसरी तरफ भी हम यहाँ पर चार इंच पर निशान लगा देंगे और यहाँ पर भी हमें चार इंच पर ही निशान लगाना है आर्मोल की तरफ से, और पीछे की तरफ भी हमें निशान लगा देना है। और उसके बाद में हम यहाँ पर कुछ इस तरह से गुलाई में दोनों निशान को मिला देंगे। देखिए आप लोग देख सकते हैं। और इसी तरीके से हमें पीछे की तरफ भी निशान को लगा देना है। कुछ इस तरह से गुलाई में हमें दोनों निशान को मिला देना है। तो हमने निशान लगा दिया है और यहाँ पर मैंने झालर को लिया है। तो जो मैंने पट्टियाँ कटिंग करी थी तो इनको हम यहाँ पर पहले ज्वाइंट कर लेते हैं। तो हमने सिलाई लगा दी है और यहाँ पर हमें इसको नीचे से फोल्ड करना है और फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो पूरी पट्टी को हमें इसी तरीके से फोल्ड करते जाना है और इसमें सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर ऊपर की तरफ भी इसको एक बार फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सीधी तरफ से सिलाई लगा देनी है। तो इसी तरीके से हम यहाँ पर इसको उल्टी तरफ से फोल्ड करते जाएंगे और सीधी तरफ से सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया, देखिए आप लोग देख सकते हैं। अब हम इसमें क्या करेंगे, पलेटें सिलेंगे। तो कुछ इस तरह से हमें प्लेटों को डाल लेना है। प्लेट का जो डायरेक्शन है वो हम यहाँ पर अपनी तरफ रखेंगे। तो इस तरह से हमें छोटी-छोटी प्लेटें डाल लेनी है पूरी पट्टी में। तो यहाँ पर मैंने प्लेटों को डाल लिया है। अब हम यहाँ पर इसकी लंबाई नाप लेते हैं कुछ इस तरह से कि कितनी लंबाई हम यहाँ पर रखेंगे। तो लंबाई हमारी यहाँ पर साढ़े सैंतीस इंच की आ रही है। यहाँ से इसको फोल्ड करके सिल लेंगे। तो कुछ इस तरह से मैंने झालर को तैयार किया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो इसको हमें टॉप में सिल लेना है। तो टॉप में हम किस तरह से इसको सिलेंगे, तो यहाँ पर हमें टॉप को लेना है और यहाँ पर हम झालर को कुछ इस तरह से रखेंगे, अच्छे से मिलाकर रखना है। आर्मोल की साइड से हमें झालर को तीन इंच बाहर की तरफ इस तरह से रखना है। तो यहाँ पर निशान लगा लेते हैं और यहाँ पर भी हम इस तरह से निशान लगा देंगे तीन इंच पर। इतना हमें बाहर की तरफ रखना है। तो एक झालर को हम यहाँ पर पीछे की साइड कर लेते हैं।
और उसके बाद में हम यहाँ पर सिलाई लगाएँगे। तो चलिए पहले सिलाई लगा लेते हैं। तो एक तरफ से मैंने झालर को सिल लिया है, सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ भी झालर को सिल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी झालर को सिल लिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, इलास्टिक को भी सिल लेते हैं। तो हमने यहाँ पर पतली वाली इलास्टिक को लिया है, इसकी लंबाई मैंने चार इंच रखी है। तो इसको हम यहाँ पर उल्टी साइड से रखेंगे और रखने के बाद सिलाई लगानी है। तो इलास्टिक को हम यहाँ पर खींच के ही लगा लेते हैं। तो एक तरफ से मैंने यहाँ पर इलास्टिक को सिल लिया है। सेम इसी तरीके से मैंने दूसरी तरफ भी इलास्टिक को सिला है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर नीचे की तरफ भी इलास्टिक को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने चौड़ी वाली इलास्टिक को लिया है। तो पहले हम यहाँ पर इसकी लंबाई नाप लेते हैं। तो लंबाई हमारी साढ़े बाईस इंच है, इसको यहाँ से फोल्ड करके सिलेंगे। और उसके बाद में हम यहाँ पर टॉप को लेंगे और यहाँ पर हमें इलास्टिक को रख लेना है। और उसके बाद में हमें जो हमने दो इंच का मार्जिन लिया था तो उतना हमें फोल्ड करना है कुछ इस तरह से, और फोल्ड करके हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। इसी तरीके से हम यहाँ पर पूरी इलास्टिक को सिल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे। तो इस तरह से हमारा टॉप है वो बनकर तैयार हो गया, देखिए आप लोग देख सकते हैं। और इसी के साथ में मैंने यहाँ पर लहंगा भी बनाया है। तो कुछ इस तरह से हमने पंद्रह अगस्त के लिए तिरंगा ड्रेस बनाई है। इसको आप छब्बीस जनवरी पर भी पहन सकती हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक share subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। और दोस्तों इस टॉप को आप जीन्स पर भी पहन सकती हैं। देखिए कितना सुंदर सा टॉप जीन्स के ऊपर भी लग रहा है।